तो ये जो gamingphone है ना इंडिया के अंदर रिलीज नहीं हुआ था और यहाँ पर स्नैपड्रैगन 835 वाला प्रोसेसर और साथ में 120 हर्ट्ज की IGZO display इसके अंदर मिलती है और ये लिटरली काफी खतरनाक डिस्प्ले निकल कर आती है और इस बात को ऑलमोस्ट छह साल हो चुके हैं। तो यहाँ पर मैं बताता हूँ ओवरऑल ये फोन कौन सा है, क्या क्या इसके अंदर चीजें थी और क्यों इसको इंडिया में लॉन्च होना चाहिए था। और ये जो डिस्प्ले थी ना लिटरली सैमसंग के डिस्प्ले को टक्कर देती थी, टक्कर नहीं एक्चुअली आगे आती थी उस टाइम के हिसाब से। पर ये जो डिस्प्ले हमें आज के टाइम पे बहुत सारे स्मार्टफोन्स पर या किसी भी स्मार्टफोन पर देखने नहीं मिलती है। तो यहाँ पर जिस फोन की मैं बात कर रहा हूँ ये है Razer Phone 1। तो इस तरह की बॉक्स पैकेजिंग के साथ में फोन आता था और यहीं पर अगर आप देखोगे अंदर की तरफ पैकेजिंग तो काफी सॉलिड बनाते थे, ऐसी बुक टाइप की कवर हो गई और इसी के अंदर आपको उसके अंदर सारे डॉक्यूमेंटेशन पेपर्स हो गए, इसमें आपका चार्जिंग, बाकी आपकी केबलिंग होगी चार्जिंग को लेकर, और इसके अंदर आपको कन्वर्टर देखने मिलता है Razer की तरफ से। बॉक्स पैकेजिंग तो लिटरली काफी खतरनाक थी, बट रही बात फोन के ओवरऑल लुक को लेकर, तो पीछे की तरफ Razer का लोगो हो गया और यहीं पर आपके इसके दो dual setup camera flash light के साथ में एल्यूमिनियम यूनिबॉडी डिजाइन यहाँ पर ये मिलता था। और यहाँ पर एक चीज है कि बिल्ड क्वालिटी में काफी ज्यादा सुपर्ब है, मतलब यहीं पर अगर साइड में देखोगे तो इसके वॉल्यूम रॉकर बटन की डिजाइनिंग भी काफी ज्यादा अलग है। और यहीं पर आपको इसमें साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर मिलता है जो बहुत ज्यादा अच्छी क्वालिटी के साथ में आता है और ये ना टैक्टाइल बटन मिलता है और यहीं पर आप सिम कार्ड डाल सकते थे और यहीं पर टाइप सी पोर्ट और माइक का पार्ट हो गया और बाकी सेकेंडरी वाला माइक भी यहाँ पर मिलता है और एंटीना बैंड्स भी यहाँ पर देख सकते हो। और यहीं पर सामने एक डॉटेड पैटर्न मिलता है ऊपर की तरफ और नीचे की तरफ। आज के टाइम के हिसाब से देखोगे तो आपको थोड़ा सा ओल्डेस्ट फील जरूर करवाएगा कि यार इतने बड़े टॉप और बॉटम बेजल्स मिलते हैं। और एक चीज है, ये पूरा सिमेट्रिक डिजाइन देखने मिलता है, सभी से जगह से कॉर्नर से पूरा बॉक्सी है, पर हाथों में उतना ज्यादा चुभने वाला सीन नहीं है इसका। और ये फोन को मतलब छह साल हो गए हैं तो लिटरली 2017 वाली बात हो गई और तभी से मोस्ट ऑफ फोन्स के अंदर आप गड्ढे है ना वो गायब होना चालू हो गए थे। और Razer ब्रांड को अगर आप नहीं जानते हो तो इनके गेमिंग एसेसरीज बहुत आती है, जैसे कि माउस हो गए, कीबोर्ड्स हो गए, हेडफोन्स हो गए, माइक्स तक हो गए, बाकी गेमिंग टीडब्ल्यूएस आते हैं। तो गेमिंग सेंट्रिक बहुत चीजें Razer बना रहा था, तो उन्होंने यहीं पर एक अपना फोन लॉन्च किया। बाद में भी इसके और वर्जन आए लाइक फोन 1, 2, 3 सब देखने मिलता है, बट मेरे हाथ में पहला Razer Phone 1 है। बाकी इसकी basic specification eight GB RAM with sixty four GB storage के साथ में, तो मैंने इसे अराउंड 8000 के नियर बाय बाय किया हुआ है। हालांकि मतलब अमेजॉन फ्लिपकार्ट पे नहीं मिलता, कहीं से मतलब एक जगह से जुगाड़ करके बाहर से मंगवा के मतलब बता रहा हूँ। और यहाँ पर जब ये फोन लॉन्च हुआ था ना तब इसकी एक्चुअल जो प्राइसिंग थी ना वो आपके स्क्रीन के सामने मैं डाल देता हूँ, तो आप देख सकते हो, तब ये फोन इतने में आता था। बाकी बिल्ड एंड डिजाइन वगैरह में तो भाई यहाँ पर ये मैं कहूंगा अच्छा डिजाइन बनाया था उस टाइम के हिसाब से, आज के टाइम के हिसाब से कंपेयर मत करना। जो इसके अंदर प्रोसेसर है स्नैपड्रैगन 835 10 एनएम वाला प्रोसेसर है। एंटूटू बेंचमार्क पर तीन सवा तीन लाख के एंटूटू स्कोर निकाल लेता है और पचास हजार के हिसाब से अगर आज कंपेयर करते हैं तो स्नैपड्रैगन एट जेन थ्री हमको मिलता है आईकू 12 के अंदर और स्कोर तो भाई लिटरली बवाल मिलते हैं। लेकिन ठीक है, तब का टेक एक्सपेंसिव था, तो अगर जैसे आज हम लोग आईकू 12 को देख रहे हैं, शायद से छह सात साल बाद हमको वो बहुत ज्यादा ऐसा सस्ता फील करवाएगा, तब हमको कुछ और ही चीजें नेक्स्ट लेवल में मिल रही होगी। मैंने देखो इस फोन को यूज कर रहा था ना, ऑलमोस्ट 10 दिन हो गए थे, मतलब ज्यादा ऐसे प्रैक्टिकल पूरा फोन नहीं बनाया था, बट ऐसे यूज करने के हिसाब से समझ रहे थे ओवरऑल फोन आता कैसा था ये। तो वैसे इसके अंदर चार हजार एम एच की बैटरी है और बॉक्स के अंदर 18 वाट का चार्जर आता था। और चार हजार एम एच की बैटरी मतलब आज के टाइम पे जब मैं इसे यूज कर रहा हूँ तो लिटरली बैटरी चूसता है, मतलब अभी जस्ट मतलब अगर 10-15 मिनट भी इसे यूज कर लो ना तो 50 से सीधा 20% पर आ जाता है, इतनी गंदी बैटरी मतलब ड्रॉप करता है। और बहुत पुरानी बातचीत है, पुराने फोन है नॉल वगैरह। और जैसे मैं अभी इसको यूज भी कर रहा था ना तो ये एल्यूमिनियम बिल्ड टाइप का है ना, तो ये पूरा ना बीच में से फोन थोड़ा सा बैंड भी दिखता है और इवन हीटिंग वगैरह सब कुछ एकदम तगड़ी देखने मिलती है। और मैंने जस्ट ऐसे ही चेक करने के लिए देख रहा था कि ये फोन सच में मतलब गेमिंग जैसे मैं बोल रहा हूँ तो आज के टाइम पे गेमिंग करवा भी सकता है क्या, तो मैंने ना bgmi इंस्टॉल करके देखा था ऐसे रैंडमली, तो बेसिकली bgmi इंस्टॉल भी हो गया। मैं हैरान था इसकी ग्राफिक सेटिंग्स देखकर, स्मूथ पर 60 एफपीएस अनलॉक कर रहा था। हालांकि 60 एफपीएस बहुत अजीब सा चल रहा है, मतलब लिटरली लैग और चिपकना तो रहता ही रहता है, मतलब आपने एम अप किया बट लगेगा बाद में, इस तरीके की लेवल है। बट 60 एफपीएस अनलॉक करके दिखने मिलता है भाई, वो ही ज्यादा अच्छा लगा क्योंकि 6 साल पुराना डिवाइस है। बाकी ये फोन 5G तो ऑफकोर्स नहीं आता था, तब 4G फोन आया करते थे और वाईफाई कनेक्टिविटी भी यहाँ पर ठीक ही है और डुअल बैंड वाईफाई भी सपोर्ट कर जाता था ये। और साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर है जो अच्छी पोजिशनिंग पे था और अच्छी तरीके से यूज भी हो सकता है। अब बात है ना इसके मेन डिस्प्ले की बात कर रहा हूं, मतलब ये थोड़ा सा हाईलाइटेड पार्ट है क्योंकि जब इस फोन को मैं देखता हूं ना तो मतलब लिटरली इसकी डिस्प्ले इतनी ज्यादा क्रिस्प है, इतने अच्छे कलर निकाल दिए है। मतलब मैं आपको बता देता हूँ, बेसिकली यहाँ पर 5.7 इंचेस का I Z Z O I P S L C D display आता है और 120 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट है, 360 निट्स की ब्राइटनेस वगैरह लेकर आता है। तो आउटडोर में इतना कोई अच्छा ब्राइटर है नहीं, लेकिन मैं आज से 6 साल पुरानी बात कर रहा हूं, तब ये जो डिस्प्ले आया था ना, तो सैमसंग अपने डिस्प्ले बनाता है जो आईफोन को भी प्रोवाइड करता है और एलजी भी अपने डिस्प्ले बनाता है। लेकिन एक टाइम पे शार्प ब्रांड है जो बहुत लोग जानते होंगे, वो जो ब्रांड है ना मतलब डिस्प्ले बनाया करता था और इसके अंदर उसी का डिस्प्ले है शार्प कंपनी का। अब ये डिस्प्ले इतना ज्यादा अच्छा था क्योंकि यहाँ पर आपको अगर मैं इसमें चेक कर रहा हूँ ना आज के टाइम पे भी, कि डिस्प्ले की कलर, ब्राइटनेस और जो शार्पनेस हो गई वो इतनी ज्यादा अच्छी है ना, मतलब मैं आपको एक्सप्लेन नहीं कर पाऊंगा क्योंकि देखने में बहुत ज्यादा अच्छे कलर बेसिकली प्रोड्यूस कर रहा है। तो अब ये जो डिस्प्ले है ना, मतलब अगर आप नॉर्मल कोई डिस्प्ले पकड़ लेते हो, जैसे कि कोई भी आईपीएस एलसीडी डिस्प्ले पकड़ लो, उसको बनाने के लिए एक ही टाइप का मटेरियल यूज होता है, जहां पर एलसीडी डिस्प्ले में इलेक्ट्रॉन यूज होता है और उसी मटेरियल से वो पूरा बन जाता है। लेकिन इस डिस्प्ले को बनाने के लिए यहाँ पर चार टाइप के मटेरियल यूज होते हैं, जैसे कि आईडीएम, गैलियम, थर्ड वन हो गया आपका जिंक और लास्ट हो गया ऑक्सीजन। इन चार मटेरियल्स के थ्रू यहाँ पर ये डिस्प्ले बनती थी। अब इस डिस्प्ले के अंदर जो कलर्स हो गए, जो वाइब्रेंसी हो गई, मतलब बहुत ज्यादा नेक्स्ट लेवल अचीव कर रहा है आज के टाइम पे। मतलब ऐसा है कि मैं इतना नहीं कहूंगा कि आज की भी जो आईपीएस डिस्प्ले लिटरली बहुत अच्छे कलर बना रहे हैं, बट मैं बात कर रहा हूँ आज से छह साल पुराने टेक को लेकर, और तब ये नेक्स्ट लेवल परफॉर्म करता था, तब इसकी कलर एक्यूरेसी, सैचुरेशन बहुत ज्यादा अच्छी देखने मिलती है। बट यहाँ पर फेल हो गए प्राइसिंग को लेकर, क्योंकि शार्प अगर कंपनी अगर समझ लो इसने डिस्प्ले मतलब बनाया तो बहुत तगड़ा, बट ये आगे सर्वाइव नहीं कर पाए, या फिर कह सकते हो आगे बहुत सारे फोन्स में आपको ये डिस्प्ले या इस ब्रांड की डिस्प्ले आपको किसी फोन पे देखने नहीं मिलती। उनका रीजन ये था क्योंकि इन चार मटेरियल्स को डालने के लिए खर्चा भी आएगा और एक डिस्प्ले पैनल पर बहुत ज्यादा एक्स्ट्रा खर्चा हो रहा था, या मैं कहूंगा एक्स्ट्रा पैसा देना पड़ेगा अगर किसी भी मैन्युफैक्चरर को ये डिस्प्ले लेनी पड़ती है। और भाई सब लोग मोस्ट ऑफ ऐसा ढूंढते हैं कि जैसे कि सैमसंग अपना, कि वो सस्ते में अच्छा डिस्प्ले बना के दे देगा, मतलब बहुत सारे ब्रांड फिर यूज कर सकते हैं। तो इसके लिए ये जो डिस्प्ले है या शार्प कंपनी का ये जो आई जी जेड ओ डिस्प्ले है, ये आगे चल नहीं पाया या सर्वाइव नहीं कर पाया मैं कह सकता हूँ। और फिर उसमें सैमसंग पैसा बचा के और अच्छी चीज़ें देकर आगे बढ़ गया, और आज भी हमको किसी भी फोन्स पर सैमसंग की डिस्प्ले जरूर देखने मिलती है, बट शार्प कंपनी की बहुत ज्यादा रेयर चांस। और इवन एक टाइम पे शार्प ने अपनी एक डिस्प्ले भी बनाई थी, जैसे इसके अंदर 120 हर्ट्ज, और मेरे हिसाब से उस टाइम 120 हर्ट्ज बहुत अर्ली आ गया था, इसके अंदर ज्यादा फोन्स के अंदर देखने मिलता नहीं था। Razer का पहला ही फोन था और उसमें ही 120 हर्ट्ज, तो थोड़ा सा नेक्स्ट लेवल ये चीजें सुनने मिलती थी। इवन शार्प कंपनी ने ही एक अपना फोन है, उसका नाम थोड़ा सा खतरनाक है, वो मैं डाल देता हूँ, और वो फोन के अंदर हमें 240 हर्ट्ज का डिस्प्ले मिलता है। आज के टाइम पे इंडिया में जो मोस्ट ऑफ फोन्स आते हैं उसके अंदर आपको 165 हर्ट्ज तक का डिस्प्ले मैक्सिमम मिल जाता है, जो आपको आरओजी के फोन्स में मिलता है। तो शार्प में मतलब काम तो अच्छा किया था, बट जो प्राइसिंग मेंटेन करने वाला पार्ट था उसमें थोड़ा सा पीछे रखे तो ज्यादा मतलब मिलता नहीं है। बाकी इस पे डिस्प्ले तो डेफिनेटली काफी बड़े आते हैं और मैं ज्यादा शिकायत नहीं करूंगा क्योंकि आज का फोन नहीं, बहुत पुराना फोन है। तो इसमें जो स्पीकर है ना डुअल आते हैं और like speaker was okay okay है, ज्यादा ब्लास्टर नहीं है, ठीक है। और अभी देखो इसके अंदर एंड्रॉइड का ओरियो मिलता है, ज्यादा कुछ नहीं है। Razer का यूआई एकदम क्लीन सा मैं कहूंगा, आज के टाइम पे जो 10-12 हजार के फोन या उससे कम वाले फोन है ना उसके अंदर शायद से मिलता है। और बहुत जो पुराने बंदे हैं जो एंड्रॉइड यूज करते आ रहे हैं वो शायद देखेंगे ना तो उनको एक नॉस्टैल्जिया वाला फील जरूर आ सकता है। बाकी इसका जो मेन कैमरा हो गया वहां पर 12 एमपी का मेन है और 12 एमपी का 2x ऑप्टिकल जूम वाला लेंस मिलता है और फ्रंट पे 8 एमपी का सेल्फी कैमरा है। और ये फोन 4K 30 FPS पर वीडियो शूट कर सकता है मेन से, और फ्रंट से 1080p 30 FPS की वीडियो बना सकता है। तो इसके अंदर जो कैमरा है लाइक ओके ओके है, कोई ज्यादा तगड़ा सा तो नहीं है और ज्यादा शिकायत भी नहीं करूंगा, कुछ सैंपल्स मैं आपको दिखा देता हूँ। तो भाई ये वो फोन था बेसिकली Razer Phone 1, जो इंडिया के अंदर तो मतलब एक भी फोन नहीं है, और शायद इस ब्रांड ने कुछ अच्छा करके मे बी इंडिया में कुछ एक आध दो फोन लॉन्च करे तो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग चीज होगी। बाकी आपको इस फोन के बारे में पता था Razer Phone 1 को लेकर या Razer Phone भी बनाता है ऐसा कुछ पता था तो एक बार कमेंट में मुझे जरूर बता देना। और ये वीडियो आपको कैसी लगी है, ऐसे ना इंटरेस्टिंग फोन है जो इंडिया के अंदर नहीं आया, मैं आपको बताऊंगा कि क्या-क्या देखने मिलता है, तो उस एफर्ट के लिए भाई भाई को मस्त में सब्सक्राइब कर लेना, ऐसे आगे और इंटरेस्टिंग फोन्स आपको मैं आने वाले टाइम पे दिखाते रहूंगा। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए ये वीडियो देखो और अभी तो फिर से कह रहा हूँ सब्सक्राइब नहीं मारो तो ये वीडियो क्लिक करके सब्सक्राइब मारो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।